Good morning first class. हम लोगों ने इंग्लिश रीडर में chapter number nine and chapter number ten complete कर लिया था। इसकी रीडिंग हमने लाइव क्लास के टाइम पर कर ली थी। अभी इस वीडियो में हम लोग इसके वर्ड मीनिंग्स और इसका एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस कर लेंगे, both the chapters, chapter number nine के भी और चैप्टर नंबर टेन के भी। Then coming to the word meanings of chapter number nine, first is bath. Bath means नहाना। सेकेंड है वेट, वेट मतलब गीला। थर्ड है वाइप, वाइप मतलब पोंछना। फोर्थ है ड्राई, ड्राई मीन्स सूखा। फिफ्थ है शेक, शेक मीन्स हिलाना। Sixth is shiny, shiny means चमकदार। ठीक है, तो ये आपके लेसन नंबर नाइन के वर्ड मीनिंग्स है जो आपको नोटबुक में करने हैं। Now tick the correct answer. The poem is about, ये जो पोएम हमने पढ़ी थी वो पोएम किसके बारे में थी? टेकिंग फूड, फूड के बारे में, या टेकिंग बाथ नहाने के बारे में, या फिर टेकिंग लंच, लंच के बारे में। तो जो पोएम हमने पढ़ी थी that is about, that was about taking bath, वो नहाने के बारे में थी, तो हमने टेकिंग बाथ टिक कर दिया। सेकेंड है the dash takes time to wipe himself. किसको अपने आप को पोंछने में टाइम लगता है, बॉय को, गर्ल को या मैन को? तो इस पोएम में हमने किसके बारे में पढ़ा था? हमने एक बॉय के बारे में पढ़ा था जो कि, अ, नहा रहा था। तो यहाँ पर किसको टाइम लग रहा था? बॉय को टाइम लग रहा था। थर्ड है the boy imagines himself a dash. Boy ने खुद को जब वो नहाकर जब पोंछ रहा था, वाइप कर रहा था खुद को, तो उसने खुद को किसके, किससे रिलेट किया था, किससे इमेजिन किया था कि मैं ये होता तो मुझे कम टाइम लगता पहुँचने में, डॉग के बारे में, कैट के बारे में या चिक के बारे में? तो वो था डॉग के बारे में। फोर्थ है the boy wipes himself till is dry while a dog dash. जो लड़का था वो तो खुद को वाइप कर रहा था, पोंछ रहा था जब तक कि वो सूख ना जाए, जबकि डॉग क्या करते हैं, डॉग भी वाइप करते हैं, जंप करते हैं या शेक करते हैं। तो जो डॉग होते हैं वो खुद को हिलाते हैं, शेक करते हैं। तो यहाँ पर हमने शेक को टिक कर दिया। नेक्स्ट है complete the following lines of the poem. अब देखो ये जो पोएम हमें गिवन थी आगे इस चैप्टर में, उसके लाइंस को हमें कंप्लीट करना था। यहाँ लिखा हुआ था आफ्टर माई, तो हमने लिख दिया after my bath I dash dash dash, तो आएगा I try try try. After my bath I try try try. Next है टू वाइप माई सेल्फ, यानी कि खुद को पोंछने के लिए, till I am dry dry dry, जब तक कि मैं पूरी तरह सूख ना जाऊं, till I am dry dry dry. Second question है how many wet legs does he wipe. वो कितने गीले पैरों को पोंछता है, वो जो बच्चा होता है वो कितने गीले पैरों को पोंछता है, तो वो एक ही बच्चा है और एक इंसान के दो पैर होते हैं, तो टू वेट लेग्स, दो गीले पैरों को वो पोंछता है।
नेक्स्ट है answer this questions. Name the body parts that child wipes. इस चैप्टर में कौन कौन से पार्ट्स को, बॉडी के कौन कौन से पार्ट को वो वाइप कर रहा था, पोंछ रहा था। तो उसने अपने हैंड्स वाइप किए थे, फिंगर्स वाइप किए थे, टोज वाइप किए थे, लेग्स वाइप किए थे और नोज वाइप किया था। ठीक है, सेकंड है how much time it would take if he were a dog. अगर वो डॉग होता तो उसको कितना टाइम लगता? तो हमने चैप्टर में पढ़ा था कि अगर वो डॉग होता तो उसको कम टाइम लगता, तो हमने लिखा it would take less time, उसको कम टाइम लगता। फिर आप ये एक्टिविटी भी करेंगे जिसमें आप लिखेंगे आई वेक अप एट, मैं उठता हूँ सिक्स ए एम पे। आई डैश माई टीथ, मैं अपने दांत का क्या करता हूँ, ब्रश करता हूँ। फिर I take bath, नहाता हूँ। I get ready for, मैं तैयार होता हूँ किसके लिए, स्कूल के लिए। I go to school in, मैं स्कूल जाता हूँ किसमें, बस में। We study various, हम वहाँ पर अलग अलग तरह के क्या पढ़ते हैं, सब्जेक्ट पढ़ते हैं। तो ये वर्क आपको चैप्टर नंबर नाइन का कंप्लीट करना है, ठीक है, जो मैंने अभी आपको पूरा बताया। Coming to chapter number ten, word meanings. First है ग्रेजिंग। ग्रेजिंग मतलब चरना, ठीक है। इस चैप्टर में हमने पढ़ा था स्नेहा और पिंकी टू सिस्टर्स थे और वो अंकल राज के फार्म पर गए थे। वो फार्म बहुत बड़ा था, वहाँ पर उन्होंने अलग-अलग एनिमल्स को देखे थे, ठीक है। तो इस तरह हमने पढ़ा था कि जो काऊ थे और बफेलोस थे वो क्या कर रहे थे, ग्रेज कर रहे थे, यानी चर रहे थे, घास खा रहे थे। सेकंड है लैम्ब। लैम्ब क्या होता है, अ यंग शीप, यानी कि जो भेड़ होता है उसका बच्चा, जिसको हम मेमना भी कहते हैं, ठीक है। थर्ड है स्टेबल। स्टेबल क्या होता है, जहाँ घोड़ों को रखा जाता है, घोड़ों को रखने की जगह को हम क्या कहते हैं, स्टेबल कहते हैं, यानी वो घोड़ों का घर है, ये समझ लो। कैनल मीन्स जो डॉग का होम होता है उसको कैनल बोलते हैं, यानी कुत्तों को रखने की जगह। फार्म मीन्स खेत एंड पॉन्ड मीन्स तालाब, ठीक है। तो ये हुआ वर्ड मीनिंग्स। ये one to six word meaning आपको अपने नोटबुक में करना है। Then tick the correct answer. First है on which day Sneha and Pinky plan to visit uncle Raj farm. कौन से दिन स्नेहा और पिंकी ने डिसाइड किया था कि वो अंकल राज के फार्म पे जाएँगे? वो डे कौन सा था, संडे था, मंडे था या ट्यूसडे था? तो वो डे था संडे, तो हमने संडे को टिक कर दिया। नेक्स्ट है who were jumping in the farm. Farm में यानी कि खेत में कौन जंप कर रहा था, कौन कूद रहा था? डॉग्स कूद रहे थे, लैम्ब्स कूद रहे थे या काउस कूद रही थी? तो काउस तो घास चर रही थी, डॉग्स तो बार्क कर रहे थे, तो जंप कौन कर रहा था? लैम्ब्स, यानी कि जो मेमना था वो। थर्ड है who milked a goat. Goat का मिल्क किसने निकाला था? स्नेहा ने, पिंकी ने या अंकल राज ने? तो गॉट का मिल्क अंकल राज ने निकाला था। और पिया किसने था, किसने ड्रिंक किया था? स्नेहा एंड पिंकी ने। फोर्थ है what did Sneha and Pinky see in the sky after rain. जब बारिश हो गई थी तो बारिश होने के बाद स्नेहा और पिंकी ने आसमान में क्या देखा, स्काई में क्या देखा? उन्होंने रेनबो देखा, सन देखा या स्टार्स देखा? तो बारिश के बाद उन्होंने क्या देखा, रेनबो देखा था, ठीक है।
नेक्स्ट है answer the following questions. Whose farm did Sneha and Pinky go to see? किसका फार्म देखने स्नेहा और पिंकी गए थे? अंकल राज फार्म, वो अंकल राज का फार्म देखने गए थे। सेकंड है what were the cows doing? जो काउज थी वो क्या कर रही थी? तो वो लोग ग्रेजिंग यानी कि वो चर रही थी। थर्ड है whose milk did Sneha and Pinky drink? Sneha and Pinky ने किसके मिल्क को ड्रिंक किया था? तो वो था गॉट मिल्क, बकरी का दूध। फोर्थ है where did Sneha and Pinky sit? Sneha और पिंकी कहाँ बैठी थी? They sat under a shady tree, वो एक छाया देने वाले पेड़ के नीचे बैठी थी। फिफ्थ है when did they see a rainbow in the sky? उन्होंने आसमान में रेनबो कब देखा? आफ्टर it stopped raining, जब बारिश रुक गई तब उन्होंने रेनबो देखा। नेक्स्ट है फिलिंग द ब्लैंक्स। इसमें फर्स्ट है Sneha and Pinky planned to spend a day at the, Sneha और पिंकी ने प्लान किया था कि वो एक पूरा दिन बिताएँगे कहाँ पर? फार्म में। ठीक है, तो यहाँ पर हमने फार्म लिखा। It was a dash farm, वो फार्म कैसा था? बड़ा था, तो हमने लिखा it was a big farm. Third है lambs were dash in the farm, जो लैम्स थे, जो मेमना था वो क्या कर रहा था फार्म में? वो जंप कर रहा था, तो हमने लिखा जंपिंग। फोर्थ है uncle Raj milked a, uncle Raj ने दूध निकाला किसका? गॉट का। फिफ्थ है uncle Raj went to check the dash dogs, uncle Raj किस कैसे डॉग को चेक करने गए थे? तो वो था बार्किंग डॉग्स, यानी कुत्ते जो भौंक रहे थे उनको चेक करने गए थे। नेक्स्ट है ट्रू एंड फॉल्स। फर्स्ट है Sneha and Pinky are sisters, Sneha और पिंकी बहनें थी, बिल्कुल सही, ट्रू। सेकंड है uncle Raj has a small farm, uncle Raj का जो फार्म था वो छोटा था, तो ये तो फॉल्स है, उनका उनका तो बिग फार्म था, लेकिन हम यहाँ पर फॉल्स लिखेंगे क्योंकि इन्होंने कहा है कि उनका फार्म स्मॉल था, तो ये फॉल्स है। थर्ड है the cows and buffaloes were running in the dam, जो काउज और बफेलोस थे क्या वो इधर उधर दौड़ रहे थे? नहीं, वो तो चल रहे थे, तो ये भी फॉल्स है। फोर्थ है Sneha and Pinky drank milk of goat, Sneha ने स्नेहा और पिंकी ने गॉट का मिल्क पिया था, बिल्कुल सही, ट्रू। फिफ्थ है they saw hens and chicks in the pond, उन्होंने तालाब में हैंस और चिक्स देखे, तो ये तो रॉन्ग है, उन्होंने तालाब में तो डक देखा था, तो ये फॉल्स आ जाएगा। ठीक है, तो ये आप लोग कंप्लीट कर लेंगे अपने नोटबुक में, इसका पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूंगी, तो इसमें से देखकर आप चैप्टर नंबर नाइन और चैप्टर नंबर टेन दोनों कंप्लीट करेंगे और इनके वर्ड मीनिंग्स करना मत भूलना। ठीक है, ये वर्क कंप्लीट करके लर्न कर लेना। फिर भी अगर इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझसे पूछ लेना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, बाय।